सो गाइस, बात करते हैं कि अगर आप लोग सैमसंग का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं एंड uh, अगर आप लोग के फ़ोन में Network Not Registered की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग अपना नेटवर्क को रजिस्टर्ड करेंगे और ये प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करेंगे, then आप लोग को कनेक्शंस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोग क्लिक करेंगे सिम कार्ड मैनेजर पे और यहाँ पे आप लोग अपना जो सिम कार्ड रहता है उसको एक बार डिसेबल करेंगे। डिसेबल करें, उसके बाद बैक बैक आने के बाद आप लोग को मोबाइल नेटवर्क्स पे क्लिक करना होगा और नेटवर्क मोड आप लोग को क्लिक करना होगा। जैसे कि अभी L T three G two G auto connect है, तो एक बार आप लोगों को करना है three G two G auto connect, ठीक है। उसके बाद नेटवर्क ऑपरेटर्स पे क्लिक करना होगा और जैसे कि ऑटोमेटिकली हम यहाँ पे नेटवर्क को सेलेक्ट करते हैं तो आप लोग मैनुअल तरीके से नेटवर्क को सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। या फिर क्या होता है बेसिकली कि कहीं कहीं आप लोग ऐसे एरिया में चले जाते हैं जहाँ पे आप लोग को फोर जी नेटवर्क नहीं मिल पाता, तो उसकी वजह से भी इस टाइप की दिक्कतें आ जाती है। बट हो सकता है कि ये प्रोसेस थोड़ी सी आप लोग को लेंदी लगे, काफ़ी लंबी लगे, तो इससे बेटर सॉल्यूशन क्या है, आप लोग अपने फ़ोन में जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करिएगा, then आप लोग को रीसेट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का। तो आप लोग अपने फ़ोन में नेटवर्क सेटिंग्स को एक बार रीसेट कर दीजिएगा, तो कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और जो चीज़ डिफ़ॉल्ट होगा नेटवर्क सेटिंग में आप लोग की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी और इसमें आप लोगों का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। तो सिंपली आप लोग को इस सेटअप को फॉलो करना है, आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.